Hey everyone, good morning. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. Last class में हमने two phase locking protocol की एक बेसिक प्रोटोकॉल मेथड देखी थी कि बेसिक 2PL क्या होता है और कैसे काम करता है। आज के हम सेशन में देखने वाले हैं एक एडवांस्ड वर्जन ऑफ 2PL और two phase locking protocol which are strict and rigorous, और एक और conservative 2PL protocols होते हैं वो भी आज हम देखने वाले हैं। तो ये क्या होते हैं, कैसे ये बेसिक 2PL से अलग हैं और किस तरीके से ये सीरियलाइजेबिलिटी से कनेक्ट करते हैं, इन सारी चीजों के आंसर्स आज हम देखने वाले हैं इस सेशन में। चलिए आइए स्टार्ट करें, और उसके पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूं उन लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। मेरा नाम विश्वदीप है और मैं इस चैनल पे एज अ चैनल लीड काम करता हूं और अनअकैडमी platform पे एज अ प्लस Educator काम करता हूं। मैंने GATE एग्जाम मल्टीपल टाइम्स लिखा है कंप्यूटर साइंस में। ये रही मेरी रैंक, <clears throat> मास्टर्स, एक्सपीरियंस। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे लेक्चर्स और इस चैनल पे स्ट्रैटेजी सेशंस नहीं देखे हैं तो एक बार एक्सप्लोर जरूर करिएगा, वीडियो सेक्शन में जाके, लाइव सेक्शन में जाके, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके, क्योंकि आपको अपनी <clears throat> करियर मेकिंग से जो भी प्रॉब्लम आती है उसमें जो भी आप चैलेंजेस फेस करते हैं उन सारी चैलेंजेस का हर एक का सॉल्यूशन मैंने इस चैनल पे आपको दिया हुआ है। अगर आप लोग एक्सप्लोर करेंगे अनअकैडमी platform को तो वहां भी बहुत सारे फ्री लेक्चर्स हैं। एक बार अनअकैडमी का लर्नर ऐप डाउनलोड करके unacademy.com पे जाके gate CSIT category में अपना अकाउंट बना के और मेरा प्रोफाइल फॉलो करिए और उसके बाद मेरी Special Classes देखिए, मेरी प्रोफाइल के अंदर ही मिलेंगी, वो सारी फ्री है, बहुत गजब की Special Classes हैं। एक टाइप की स्पेशल क्लास मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है रैपिड फायर्स। ये रैपिड फायर सेशंस आप लोग देखिए, आपको अलग ही टाइप की लर्निंग मिलेगी जो बहुत डिफरेंट है नॉर्मल लर्निंग से, जिसमें आप समझेंगे कि क्वेश्चन को रीड कैसे किया जाता है, क्वेश्चन को समझा कैसे जाता है, और जब क्वेश्चन को हम रीड करके केयरफुली समझते हैं तब सही आंसर किस तरीके से निकाला जाता है क्विकली। ये सब आप इन रैपिड फायर सेशंस में समझेंगे। इस लिंक के थ्रू भी आप मेरे प्रीवियसली टेकन Special Classes को एक्सेस कर सकते हो। अगर आप लोगों ने यह सोचा है कि आपको GATE बहुत अच्छी रैंक से निकालना है तो उसके लिए चाहिए आपको एक उस लेवल का प्रिपरेशन जब आपके पास लिमिटेड टाइम में बेस्ट आपको कंटेंट मिले, बेस्ट लर्निंग मिले और ऐसा कुछ आपको सीखने को मिले जिससे आपके क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाए, क्योंकि अल्टीमेटली GATE एग्जाम में जाके आपको तीन घंटों में सिर्फ क्वेश्चन ही सॉल्व करना है अलग-अलग कोर्सेज के। हमारे पास टाइम बहुत लिमिटेड होता है क्योंकि जब हम प्रिपरेशन करते हैं, हम कॉलेज के साथ या ऑफिस के साथ प्रिपरेशन करते हैं, उसमें आपको ढेर सारी चीजें इंक्लूडेड रहती हैं, प्लस आपके पर्सनल, फेस्टिवल्स आते हैं, पर्सनल इवेंट्स आती हैं, बर्थडेज एटसेट्रा एटसेट्रा आते हैं, कभी किसी की शादी हो जाती है, कभी कोई ना कोई इवेंट और projects, assignments, vivas, exams, office work, new technologies, new meeting, बहुत सारी चीजों के बीच में जो लिमिटेड टाइम आपको मिलता है वो क्या सफिशिएंट है अगर हम बहुत टाइम वेस्ट करें हमारा GATE प्रिपरेशन में? नहीं। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आप लोग एक ऐसा गाइडेड प्रिपरेशन प्लान ऑप्ट कीजिए जहां पे आप लिमिटेड टाइम में बेस्ट प्रिपरेशन कर पाओ, आपको बेस्ट कंटेंट मिल पाए, आपको बेस्ट लर्निंग मिल पाए और आपको बेस्ट गाइडेंस मिल पाए। ये आपको मिल सकता है अनअकैडमी प्लस और आइकॉनिक पे। प्लस और आइकॉनिक दोनों में आपको ये फीचर्स मिलेंगे। टॉप एजुकेटर्स जो कि इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं GATE फील्ड में, जिन्हें बेस्ट एक्सपीरियंस है पढ़ाने का और एक्सपीरियंस है स्टूडेंट्स को गाइड करने का, वो आपको लाइव क्लासेस देंगे जो आप रिकॉर्डेड भी सुन सकते हैं। Daily practice problem, quizzes, digital notes और टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको जिसमें सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज सारे टेस्ट होंगे। इसके अलावा आइकॉनिक Subscription जो कि मेरा प्रेफरेबल Subscription है आप सब लोगों के लिए, उसमें ये सब मिलेगा। आप उसमें ये लेंगे, प्रिंटेड नोट्स लेंगे, लाइव मेंटरशिप प्रोग्राम मिलेगा आपको, means one on one guidance मिलेगा। एक कोच होंगे जो आपके पर्सनलाइज्ड मैनर में आपको प्रिपरेशन करवाएंगे, आपको बताएंगे कि कैसे आपका स्टडी का स्टडी प्लानर और स्ट्रेटेजी बननी है आपके पर्सनल इंटरेस्ट और आपकी पर्सनैलिटी के बेसिस पे। कोई भी Subscription आप लेंगे, आइकॉनिक हो या प्लस का हो, अलग-अलग ड्यूरेशन के लिए अवेलेबल है। जो ड्यूरेशन आपको ठीक लगता है वो सिलेक्ट करो और उसके बाद ये कोड लगा दो VDEEP10। इस कोड को लगाने से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा 10% का, मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा और मेरी टीम का सपोर्ट मिल जाएगा। हाँ, एक और चीज, gate 23 एस्पिरेंट्स के लिए हमने अभी 4 मंथ का प्लान लॉन्च किया है और gate 24 एस्पिरेंट्स के लिए हमने लॉन्च किया है 15 मंथ का प्लान। तो आप लोगों को अप्रोप्रिएट प्लान भी मिल जाएंगे ताकि आप उस प्लान को सब्सक्राइब करके और अनअकैडमी platform की बेस्ट क्लासेस बेस्ट मैनर में एक्सेस कर पाए। आप देख सकते हैं gate 24 के लिए दो बैचेस जो हैं हमने अभी अभी लॉन्च की हैं। फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर से गुरुकुल बैच लॉन्च की है जिसमें हिंदी और इंग्लिश मिला के सारे सब्जेक्ट्स कवर किए जाएंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके अलावा एक वो बैच लॉन्च हुई है ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर से जिसमें सिर्फ इंग्लिश में आपको एजुकेटर्स पढ़ाएंगे। अगर आपको सिर्फ अनअकैडमी platform की टेस्ट सीरीज चाहिए तो वो भी आप ले सकते हैं लाइट Subscription के थ्रू। Unacademy लाइट, अनअकैडमी लाइट में आपको इतना ड्यूरेशन का इतना पेमेंट करना पड़ेगा अगर आप 12 मंथ्स या 24 मंथ्स, एक साल या 2 साल की टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो। ये लाइट Subscription जो है वो आपको देखो यहां पे इस तरीके से देखने को मिल जाएगा।
सिर्फ लाइट में आपको क्या मिलेगा, सिर्फ टेस्ट सीरीज मिलेगी और इस पे भी आप डिस्काउंट पा सकते हैं अगर आप कोड लगाएंगे ये वाला। आप कोई भी Subscription चाहें तो नो कॉस्ट ईएमआई के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करनी है तो नो कॉस्ट ईएमआई भी अवेलेबल है, जिसमें आपको नो एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करनी होगी, कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट पे नहीं करनी होगी, और भी आप इंस्टॉलमेंट में भी पे कर सकते हैं अपनी फीस को। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का session, बट उसके पहले एक छोटा सा मैसेज जो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या आप लोग रेडी हैं आज के session के लिए, तो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि you guys are ready, और फिर आज का session स्टार्ट करते हैं। चलिए तो session को स्टार्ट करने के पहले हम रिकॉल करते हैं basic two phase locking protocol. तो मैंने कहा था कि यह सिस्टमेटिक लॉकिंग मैकेनिज्म है जिसमें हम ये देखते हैं कि लॉक और अनलॉक जो है एक एक फेज में होना चाहिए। पहले lock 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 lock, पहले लॉक करेंगे, फिर lock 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 lock, उसके बाद जैसे ही अनलॉक स्टार्ट हुआ तो फिर आप लॉक नहीं ले पाएंगे। एक भी आइटम पे आपने अगर अनलॉक किया तो फिर वापस से आप किसी आइटम पे लॉक नहीं ले पाएंगे, फिर अनलॉक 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 ही करना पड़ेगा। तो ये आपके सिस्टम पे, आपके database management systems पे डिपेंड करेगा कि कब अनलॉकिंग शुरू करें, ताकि सिर्फ अनलॉक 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 ही हम कर पाए, लॉक फिर वापस नहीं ले पाए। That is basic 2PL protocol. ठीक है, अब यहां पे बात यह आती है कि बेसिक 2PL Protocols जो हैं वो आपके ऐसे शेड्यूल को अलाउ कर सकते हैं जो रिकवरेबल नहीं है। कैसे, मैं बता देता हूं यहीं पे, है ना। पहले मैं आगे पॉइंट बढ़ने के पहले मैं यहां पे बता देता हूं कि ये can allow not recoverable schedules. कैसे, देखिए मैं बता देता हूं एग्जाम्पल्स। एक शेड्यूल है आपके पास जिसमें दो ही ट्रांजैक्शंस हैं, T1 और T2। T2 ने सबसे पहले एक आइटम को रीड किया X को और उसमें राइट कर दिया। अभी ये कमिट नहीं हुआ है। T1 आता है, डर्टी वैल्यू को रीड करता है और कमिट कर देता है। उसके बाद T2 जो है कमिट करने आता है। अब यहां पे देखो कि अगर यहां पे फेलियर हुआ T2 में यहां पे फेलियर हुआ तो क्या होगा? अगर T2 यहां पे फेल हो गया तो आपको T2 को रोल बैक करना पड़ेगा। और हमने ये देखा था कि अगर T2 की डर्टी वैल्यू किसी और ने रीड की है तो उसको भी रोल बैक करवाना पड़ेगा, क्योंकि भाई साहब T2 ने जो लिखा था वो तो अब नल एंड वॉइड हो गया, मतलब कि वो तो चला गया, जो T2 ने लिखा था वो तो उसने रोल बैक कर दिया, तो वो वैल्यू जो T1 ने रीड की थी वो कहां से आई, डर्टी हो गई वो तो, कोई तो भी वैल्यू T1 ने रीड कर ली जो कि अब एग्जिस्ट ही नहीं कर रही। तो फिर क्या होगा, हमें T1 को भी रोल बैक करना पड़ेगा। जी हाँ, बट यहां पे T1 तो कमिट हो चुका है, अगर T1 commit हो चुका है तो क्या ये रिकवरेबल है? नहीं है। बट ये 2PL में अलाउड है। कैसे? देखो 2PL में कैसे ये अलाउड रहेगा, यहां पे हम लॉक ले लेते हैं X पे, एक्सक्लूसिव टाइप का लॉक ले सकते हैं ना, बिल्कुल बिल्कुल ले सकते हैं। और उस पे दूसरा आइटम तो हम एक्सेस कर ही नहीं रहे, तो यहां पे अनलॉक कर सकते हैं, बिल्कुल एक्स को हमने अनलॉक कर दिया। उसके बाद में फिर हम यहां पे लॉक ले सकते हैं शेयर्ड टाइप का एक्स पे, बिल्कुल, और यहां अनलॉक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम है नहीं। यस, तो आप देख सकते हो 2PL में ये अलाउड है। हमने लॉक लिया, सारा डेटाबेस का सारा वैल्यू रीड कर लिया, राइट कर लिया, सब कुछ कर लिया, उसके बाद अनलॉक। फिर मैंने लॉक नहीं लिया T2 में कहीं भी, नहीं लिया ना, नहीं। 2PL यही तो बोलता है एक बार अनलॉक करो तो लॉक नहीं ले सकते, फिर कहीं भी नहीं ले सकते, किसी आइटम पे भी नहीं ले सकते। वही किया हमने, 2PL में ये अलाउड है, बिल्कुल अलाउड है, बट रिकवरेबल नहीं है। तो ऐसा हो सकता है कि 2PL can allow not recoverable schedules, ठीक है। तो इसका हम सॉल्यूशन कैसे ढूंढे, तब जाके फिर दूसरे 2PL protocols आए, स्ट्रिक्ट एंड रिगरस। तो strict, strict 2PL protocol को समझने के पहले हम एक छोटी सी चीज समझते हैं कि ये स्ट्रिक्ट शेड्यूल क्या होता है। स्ट्रिक्ट शेड्यूल की डेफिनेशन यहां पे लिखी हुई है, एक बार रीड करो क्या दे रखा है। Every write operation should be ended with commit before other transactions performs read और write on the same database item. कोई भी ट्रांजैक्शन में अगर एक आइटम पे राइट है तो पहले कमिट करो, उसके बाद ये रिटर्न वैल्यू के ऊपर दूसरा ट्रांजैक्शन रीड या राइट कर सकता है। हर एक राइट के बाद आपको कमिट करना है, वो है स्ट्रिक्ट शेड्यूल। मतलब, मतलब सर जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया यहां पे कि आपके पास दो ट्रांजैक्शंस हैं T1 और T2, अगर T2 ने या T1 ने यहां पे किसी डेटा आइटम पे राइट किया है X, अभी मैं लॉकिंग वॉकिंग की तो बात ही नहीं कर रहा, मैं सिर्फ स्ट्रिक्ट शेड्यूल बता रहा हूं, स्ट्रिक्ट 2PL protocol नहीं। मैंने सिर्फ एक टाइप की डेफिनेशन बताई है कि स्ट्रिक्ट शेड्यूल क्या होता है। स्ट्रिक्ट शेड्यूल यह कहता है कि अगर T1 ने राइट ऑपरेशन परफॉर्म किया है X पे और T2 उसी X पे रीड या राइट परफॉर्म करना चाहता है तो पहले T1 को कमिट कराना पड़ेगा। राइट करने के बाद कमिट कराओ, उसके बाद ही T2 इस पे रीड या राइट कर सकता है। यह है स्ट्रिक्ट शेड्यूल। क्या है ये? Strict schedule. इसका मतलब हम सर डर्टी रीड करवाना ही नहीं चाहते, हम डर्टी रीड करवाना ही नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि कोई भी रीड करे आइटम को तो उसके पहले ये वाला राइट कर ही दे। That is strict schedule, है ना। अब आगे बात करते हैं स्ट्रिक्ट शेड्यूल में ये वाली चीज देखो कि ये राइट है, ये रीड है, ये राइट है, ये राइट है। इस राइट के बाद में मुझे अगर इसको रीड कराना है तो बताओ कमिट कहां लिखना पड़ेगा? बताओ जल्दी से बताओ, कमिट कहां लिखना पड़ेगा, जल्दी बताओ। Where should I do commit? बोलो भाई कहां कमिट करूं? क्या हम इस रीड को इसके कमिट के पहले कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अगर किसी ने राइट किया है और दूसरा उसको रीड कर रहा है तो उसके पहले T1 का कमिट होना जरूरी है। अब क्या इसने रीड कर लिया, ठीक है, बट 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 ये महाराज, ये महाराज का कमिट या ये WX इस राइट रीड X के बाद होना चाहिए या पहले होगा? चलेगा, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर हम यहां कमिट नहीं कर रहे हैं तो कोई दिक्कत, यहां कमिट नहीं कर रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं। पहले इसने रीड किया फिर इसने राइट किया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? क्योंकि रिटर्न वैल्यू का ही कमिट हमें चाहिए, रीड वैल्यू का नहीं चाहिए। रीड वैल्यू का कमिट मुझे नहीं चाहिए, मुझे रिटर्न वैल्यू का ही कमिट चाहिए। तो मैंने इस रीड वैल्यू के बाद इसको राइट कराया, कोई प्रॉब्लम, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं कमिट इनके किसी भी सीक्वेंस में बाद में करा लूंगा, चलेगा। बट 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 अगर कोई इसके बाद रीड करेगा एक्स को तो उसका फिर ये वाला T3 का कमिट पहले होना जरूरी है। अरे कहां गए तुम भाई?
नहीं जा रहा, छोड़ो। तो ये अगर डब्ल्यू एक्स यहां पे है तो इस डब्ल्यू एक्स के बाद अगर कोई रीड करने आएगा तो उसका रीड का रीड या उस ट्रांजैक्शन का रीड इस डब्ल्यू एक्स के बाद ही होना चाहिए, मतलब इसके कमिट के बाद होना चाहिए। That is the strict schedule. अब अगर स्ट्रिक्ट शेड्यूल है तो चलो बताओ जल्दी से कि ये स्ट्रिक्ट शेड्यूल है कि नहीं है। हम्म, अब सही है। क्या ये एक स्ट्रिक्ट शेड्यूल है या नहीं है, जल्दी से बता दो। इसने रीड एक्स किया, इसने राइट एक्स किया, इसने राइट एक्स किया, राइट एक्स किया, ये है कमिट की सीक्वेंस अभी जो दो लिखी है सामने। आप बता दो कि क्या ये स्ट्रिक्ट शेड्यूल है या नहीं। देखिए ये रीड एक्स का मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लिखा है सिर्फ कि राइट के बाद कमिट होना जरूरी है बिफोर समबडी एल्स रीड और राइट। तो यहां ये राइट है तो इसके बाद यहां कमिट होना जरूरी है, हो गया। उसी के बाद में इसने रीड राइट किया, यहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब T3 का कमिट नहीं लिखा है, बट T3 के कमिट नहीं लिखा है और T3 में X को राइट किया गया है और T4 ने भी राइट किया है, तो मुझे T3 का कमिट करना पड़ेगा बिफोर T4 writes it. क्या ये ठीक है? यस, ये जरूरी है। तो मुझे यहां पे कमिट लिखना पड़ेगा अगर मैं चाहता हूं कि ये स्ट्रिक्ट शेड्यूल बने। बड़ा सिंपल सा फंडा है यहां पे कि अगर मुझे इसको स्ट्रिक्ट शेड्यूल बनाना है तो यहां कमिट लिखना जरूरी है before T4 writes the X value. अगर आप यहां कमिट लिख दिया है तो क्या ये स्ट्रिक्ट शेड्यूल हो गया है? बिल्कुल हो गया है। इनफैक्ट ये इसका कमिट लेट हो गया, इसने पहले राइट एक्स कर दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें सिर्फ राइट से ही मतलब है कि राइट के बाद कमिट होगा तभी जाके दूसरा कोई ट्रांजैक्शन इस वैल्यू पे रीड या राइट कर सकता है, है ना। ये है स्ट्रिक्ट शेड्यूल। अब बात करते हैं स्ट्रिक्ट 2PL protocol की। Strict two phase locking protocol कहता है exclusive lock should be released after commit. मतलब जो ये स्ट्रिक्ट शेड्यूल हमने बात की थी ना, तो स्ट्रिक्ट शेड्यूल क्या कहता है, पहले राइट करो उसके बाद कमिट करो। ये कहता है, ये 2PL protocol कहता है कि स्ट्रिक्ट शेड्यूल को फॉलो करो और प्रोटोकॉल कहता है कि आप पहले राइट कर दो, फिर कमिट करो, उसके बाद ही लॉक को रिलीज करो। देखो क्या दे रखा है, exclusive lock should be released after the commit. कोई भी एक्सक्लूसिव लॉक अगर आपने लिया है तो फिर आप क्या करोगे, उसको रिलीज तभी करोगे जब कमिट हो जाएगा। मतलब कि अगर आपने आपके एक ट्रांजैक्शन T1 में लिखा है राइट एक्स, एक्स पे आपको राइट करना है, एक्स पे आपको राइट करना है, तो आप पहले इस पे लॉक लोगे, बिल्कुल लोगे, एक्सक्लूसिव टाइप का लॉक ले लो, एक्सक्लूसिव लॉक आपने ले लिया एक्स पे। अब क्या, अब क्या एक्सक्लूसिव लॉक लेने के बाद ही राइट एक्स परफॉर्म कर सकते हो, बिल्कुल कर दिया। उसके बाद आप इसको अनलॉक नहीं करेंगे जब तक कमिट नहीं हो जाता। तो पहले कमिट करो, उसके बाद ही अनलॉक करो। जैसे मम्मी आपका हाथ पकड़ के और फिर आपको पीटती है ना, पीटती है, जब तक आप कमिट नहीं करोगे मम्मी ये वाली मिस्टेक दोबारा नहीं करूँगा, बोल बदतमीजी करेगा? नहीं मम्मी। थाड़ बदतमीजी करेगा? थाड़ बदतमीजी करेगा? थाड़ नहीं मम्मी अब बिल्कुल नहीं करूँगा। चल जा, तूने कमिट किया, उसके बाद ही तेरे को मम्मी ने अनलॉक किया, है ना, होता है ऐसा, राइट। तो एक सिंपल सी चीज है यहां पे, वो ये है कि यहां पे अगर कोई भी एक्सक्लूसिव लॉक आपने लिया है, मतलब ऑफकोर्स राइट ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना है, तभी आप एक्सक्लूसिव लॉक लेंगे। तो अगर एक्सक्लूसिव लॉक अगर आपने लिया है तो आप क्या करेंगे, एक्सक्लूसिव लॉक को तभी रिलीज करेंगे जब तक कि कमिट नहीं हो जाता। इसका सिंपल सा इंपैक्ट पड़ेगा दूसरे ट्रांजैक्शंस पे जो इसको रीड या राइट करना चाहते हैं। अब आप मुझे बताओ, जब तक एक्स पे हम लॉक रिलीज नहीं करेंगे, T2, T3, T4 कोई भी इसे रीड या राइट कर सकता है? नहीं। कोई भी इसको रीड या राइट कर सकता है? नहीं करेगा। अगर रीड और राइट करना होगा तो अनलॉक के बाद करेगा, और अनलॉक हो रहा है कमिट के बाद। इसका सीधा सा मतलब है कि सर जो हमने थोड़ी देर पहले ये वाला स्ट्रिक्ट शेड्यूल देखा कि ये अगर WX है तो इस WX के बाद ये WX या ये WX तभी काम करेगा जब ये T2 यहां पे कमिट के बाद अनलॉक करेगा X पे एक्सक्लूसिव टाइप का लॉक, तभी जाके ये T3 exclusive lock ले पाएगा। सिमिलरली, सिमिलरली वापस इसी पॉइंट पे आते हैं, अगर यहां पे कमिट नहीं लिखा होता तो क्या T4 का ये WX चल पाता? नक्को रे बाबा, नहीं चल पाएगा। क्या इससे नहीं रे सर?
सर तुम समझाओ एक बार, कैसे नहीं चलेगा? ये देखो WX चलाया, WX के लिए पहले इसने एक्सक्लूसिव लॉक लिया, lock exclusive on X, but X पे लॉक एक्सक्लूसिव तभी छूटेगा जब कमिट हो जाएगा। ऐसा इस प्रोटोकॉल का नियम है, ये रूल है, आपको फॉलो करना है, है ना। अब ऐसा मत बोलना सर हम तो इंजीनियर हैं, हम तो बने ही रूल तोड़ने के लिए हैं। देखो लाइफ जब आएगी ना तो हड्डियां तोड़ेगी, दिमाग भी तोड़ेगी, आवाज भी नहीं आएगी, दर्द भी नहीं दिखेगा, है ना। तो फॉलो करो रूल, अच्छे से एग्जाम पास करो और लाइफ को बिल्कुल भी पेन मत देने दो। लाइफ को अपनी हड्डियां या दिमाग तोड़ने का मौका ही मत दो। तुम पहले तोड़ दो क्या, सक्सेस की वो सीलिंग ग्लास डोर जो आपके सिर के ऊपर लगा हुआ है वो रूफ को ब्रेक करके और हवा में उड़ जाओ, सक्सेस के लिए आसमान पे पहुंच जाओ। चलो तो ग्लास सीलिंग जो आपके सिर पे है उसको तोड़ दो और ऐसी ऊंचाइयों पे जाओ कि जहां पे कोई आपको दुख दर्द ना रहे, है ना। चलो क्या कहा मैंने, फिर से वापस आता हूं। एक्सक्लूसिव लॉक तभी आप रिलीज करेंगे जब आपको कमिट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पे एक्सक्लूसिव लॉक अगर आपने लिया तो ये आप तभी रिलीज करेंगे जब कमिट करेंगे, तो यहां कमिट होगा, उसके बाद ये रिलीज होगा, अनलॉक होगा, और उसके बाद ही ये WX के लिए लॉक एक्सक्लूसिव ले लिया जाएगा, अदरवाइज नहीं। I hope आपको ये चीज समझ में आई होगी। यहां पे तो यहां कमिट के बाद एक्सक्लूसिव लॉक रिलीज होगा, उसके बाद ही WX उसे यूज कर पाएगा, ठीक है। चलिए अब एक सिंपल सा फंडा जो यहां पे हमने समझा है वो यही समझा है जो मैं यहां लिखा हूं। आप देख सकते हो कि लॉक है एक्सक्लूसिव टाइप का ऑन डेटा आइटम, ए ए क्यों लिखा भैया हमने, एक्स लिखना पड़ेगा, एक्स। फिर हमने डब्ल्यू एक्स किया, उसके बाद में जब भी हम कमिट करेंगे उसी के बाद अनलॉक हो जाएगा एक्स आइटम, उसके पहले नहीं, है ना। तभी इसके बाद ही यहां पे कोई, कोई भी दूसरा transaction T two, T three, T four X पे रीड या राइट कर सकता है, क्योंकि अगर एक्सक्लूसिव लॉक लगा है एक्स पे तो फिर कोई दूसरा ट्रांजैक्शन उसको रीड या राइट नहीं कर पाएगा। आप, आपको ये चीज समझ में आई स्ट्रिक्ट 2PL protocol क्या कर रहा है? क्या आपको ये चीज समझ में आई? यस नो जल्दी से बताओ, है ना। अब अभी जो मैंने थोड़ी देर पहले समझाया वो यही था कि स्ट्रिक्ट 2PL protocol जो है सिर्फ स्ट्रिक्ट शेड्यूल्स को ही अलाउ करता है और दूसरे शेड्यूल्स अलाउ नहीं करेगा, सिर्फ स्ट्रिक्ट शेड्यूल को ही अलाउ करेगा। क्यों? क्योंकि अगर आप बोल रहे हो कि एक्सक्लूसिव लॉक तभी अनलॉक होगा जब कमिट हो जाए, तो कोई भी दूसरा ट्रांजैक्शन तभी रीड या राइट कर पाएगा एक्स को जब ये अनलॉक होगा एक्स, और उसके बाद उसको मिलेगा जाके।
तो <clears throat> strict 2PL protocol allows only strict schedules always, because only after commit. Hence other transaction, दूसरा कोई भी ट्रांजैक्शन जो है वो can read or write only after commit. तो एक्सक्लूसिव लॉक हम कब रिलीज करेंगे? जब करंट डेटा आइटम पे हमने राइट करके और कमिट कर दिया है उसके बाद, तभी तो दूसरा आइटम उस पे या दूसरा ट्रांजैक्शन उस पे एक्सेस करके और फिर उसको रीड राइट कर पाएगा, अदरवाइज नहीं। तो कमिट के बाद ही रीड राइट होगा किसी दूसरे ट्रांजैक्शन में, मींस हमारा स्ट्रिक्ट शेड्यूल है। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> देखते हैं rigorous two phase locking protocol. Rigorous और स्ट्रिक्ट में सिर्फ इतना ही डिफरेंस है कि हम स्ट्रिक्ट 2PL protocol में सिर्फ एक्सक्लूसिव लॉक पे ही ये रूल लगाते हैं कि एक्सक्लूसिव लॉक हम तभी रिलीज करेंगे जब, <clears throat> जब कमिट हो जाएगा। बट हम रीड पे कोई प्रॉब्लम नहीं कर रहे कि रीड करने के बाद कोई दूसरा राइट कर ले, इसके रीड करने के बाद कोई दूसरा राइट कर लेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बिना कमिट के, बिना कमिट के रीड के बाद राइट चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट यहां पे, यहां पे रिगरस में प्रॉब्लम है। रिगरस में क्या प्रॉब्लम है? रिगरस कहता है कि every lock should be released after commit, every lock should be released after commit. तो रिगरस जो है वो और थोड़ा, और थोड़ा ज्यादा रिगरस हो जाता है, स्ट्रिक्ट से भी ज्यादा, ज्यादा रिगरस या ज्यादा you know hard हो जाता है इंप्लीमेंट करने में, हार्ड इन द सेंस की और ज्यादा रिगरसली इंप्लीमेंट करता है रूल्स को। और वो क्या है कि अब हम शेयर्ड और एक्सक्लूसिव दोनों के लिए ये रूल लगाएंगे कि अगर कोई लॉक लिया है, चाहे वो शेयर्ड हो या फिर एक्सक्लूसिव हो, जब तक रिलीज नहीं करेंगे जब तक कि कमिट नहीं हो जाता। तो ये सिंपल सा आपको यहां पे देखने को मिलेगा। अगर आपने किसी डेटा आइटम एक्स पे लेट से क्या ले रखा है, लॉक ले रखा है, तो किसी भी टाइप का लॉक है, किसी भी टाइप का लॉक है, वी डोंट केयर, इसको आप तभी अनलॉक करेंगे जब कमिट हो जाए। तो आप रीड या राइट जो भी आप करेंगे एक्स पे कर लो, उसके बाद कमिट करो, उसके बाद ही एक्स को अनलॉक करो, वरना नहीं करो।
तो पहले हम सिर्फ राइट ऑपरेशन को कंसीडर कर रहे थे कि राइट पे ही डिपेंडेंसी ज्यादा है, प्रॉब्लम है, राइट पे किसी का राइट या रीड हो जाता है तो कॉन्फ्लिक्ट या प्रॉब्लम हो सकती है। अभी हम रीड के साथ में भी स्ट्रिक्ट हो रहे हैं, रिगरस हो गए हैं बिल्कुल। तो ये कहता है कि रीड हो या राइट हो, आपने अगर लॉक लिया तो वो लॉक तभी रिलीज होगा जब आप कमिट कर दोगे, वरना नहीं। ये रिगरस हो गया, दैट्स इट। इतना ही डिफरेंस है स्ट्रिक्ट शेड्यूल में और रिगरस या स्ट्रिक्ट 2PL protocol में और rigorous 2PL protocol में। बस इतना ही डिफरेंस है कि स्ट्रिक्ट में हम सिर्फ राइट ऑपरेशन के लिए ये रूल लगाते हैं कि राइट ऑपरेशन के लिए जो हमने एक्सक्लूसिव लॉक लिया है वो हम कमिट के बाद ही रिलीज करेंगे। यहां पे हम बोलेंगे कि किसी भी टाइप का लॉक हो, चाहे वो शेयर्ड हो या फिर एक्सक्लूसिव हो, हम तभी रिलीज करेंगे जब कमिट हो जाए। फिर यहां पे बात आती है कि क्या ये जो गिवन शेड्यूल है वो हमें अलाउड रहेगा rigorous 2PL protocol के अकॉर्डिंग और नॉट। चलो अब आपको चेक करना है कि ये शेड्यूल है, ये शेड्यूल है, इस शेड्यूल को आपको चेक करना है कि क्या ये स्ट्रिक्ट 2PL के अकॉर्डिंग या सॉरी rigorous 2PL के अकॉर्डिंग चलेगा या नहीं चलेगा। बताओ जल्दी से, आप चेक करो एक बार और मुझे बताओ कि क्या exactly same statement in the same sequence allowed रहेंगे 2PL में या नहीं। देखो rigorous 2PL क्या कहता है, सबसे पहले आरएक्स चलाया, अगर आरएक्स चलाया तो हमें पहले यहां पे शेयर्ड लॉक लेना पड़ेगा। बोलो एक्स पे शेयर्ड लॉक लेना पड़ेगा, तभी तो आप रीड एक्स कर सकते हो, बिल्कुल। फिर इसका कमिट हो गया, कमिट के बाद ही इसका डब्ल्यू एक्स है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमने कमिट के बाद यहां पे अनलॉक चला दिया, उसके बाद ही T2 का राइट है तो हम T2 के राइट के पहले इसका एक्सक्लूसिव लॉक ले सकते हैं।
बिल्कुल अभी तक तो हमारा रिगरस 2PL के हिसाब से चल रहा था, है ना, काम चल रहा था। फिर रिगरस 2PL के हिसाब से काम चला कि इसका कमिट हुआ, अनलॉक हुआ, उसके बाद ही T2 ने रीड किया, वही सीक्वेंस में लिखा हुआ है, T2 ने राइट किया, सॉरी, वह वही सीक्वेंस में लिखा हुआ है। बट ये लॉक कब रिलीज होगा आप ये बताओ? ये एक्सक्लूसिव लॉक है, T2 ने जो लिया है वो रिलीज कब होगा? वो रिलीज होगा कमिट के बाद। कमिट कहां लिखा हुआ है? यहां पे, तो यहां पे होगा अनलॉक ऑफ एक्स। क्या कमिट के पहले ये रीड एक्स परफॉर्म हो सकता है? क्या कमिट के पहले ये रीड एक्स परफॉर्म हो सकता है? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एक्स पे तो एक्सक्लूसिव लॉक लगा हुआ है। अगर एक्स पे एक्सक्लूसिव लॉक लगा हुआ है तो ये एक्सक्लूसिव लॉक तभी रिलीज होगा जब कमिट हो जाएगा, कमिट के बाद ही रिलीज होगा। मतलब ये रीड एक्स इस कमिट के पहले तो T3 का नहीं होने से रहा, बिल्कुल भी नहीं होगा। मतलब कि ये रीड एक्स जो है वो पुश हो जाएगा थोड़ा सा लेट से। ये रीड एक्स हो जाएगा किसके बाद? इसके कमिट और लॉक एक्स, अनलॉक एक्स के बाद। मतलब ये जो गिवन शेड्यूल है एज इट इज तो नहीं चलेगा। मैं लिख देता हूं, the given schedule not allowed under rigorous 2PL. Why? Rx in T3 should be done after commit in T2. T2 के कमिट के बाद ही ये T3 का Rx चलना चाहिए, जो कि यहां पे नहीं है, गलत है। इसलिए क्या होगा, ये जो गिवन शेड्यूल है वो अलाउड नहीं है एज इट इज चलना अंडर रिगरस 2PL। हाँ, अगर यहां कमिट के बाद आरएक्स लिखा होता कि पहले कमिट फिर आरएक्स कमिट फिर WI कमिट, तो चलता, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं ना। ये वाई पे एक्सेस है, देखो इसका कोई टेंशन नहीं, इसको आप कभी भी कराओ ऊपर नीचे कोई टेंशन नहीं। ये वाई पे एक्सेस है, इसका कोई टेंशन ही नहीं है, कोई डिपेंडेंसी नहीं है यहां से लेके यहां तक। इसको आप इंडिपेंडेंटली कहीं भी चला सकते थे, इसका कोई टेंशन नहीं था, टेंशन सिर्फ इसकी थी। आई बात समझ में? अगर, अगर ये आर वाई होता तो, अगर ये आर वाई होता तो कोई प्रॉब्लम आती नहीं, फिर ये 2PL के अंडर पक्का चल जाता। कैसे? यहां पे हम लॉक लेते शेयर्ड टाइप का वाई आइटम पे, फिर यहां पे उसको अनलॉक कर देते, फिर यहां पे हम लॉक लेते एक्सक्लूसिव टाइप का और उसके बाद में कमिट के बाद उसको अनलॉक कर देते। कोई टेंशन होती नहीं, क्योंकि लॉक को अनलॉक किया कमिट के बाद, उसी के बाद डब्ल्यू वाई हुआ, कोई टेंशन ही नहीं है। ये दोनों एक्स पे डिपेंडेंट है, ये दोनों वाई पे डिपेंडेंट है, बस इन दोनों के बीच का कोई रिलेशन है ही नहीं। तो T2 और T3 का वेटिंग एक दूसरे के लिए, डिपेंडेंसी एक दूसरे के लिए रहेगा ही नहीं, फिर अलाउ हो जाता। फिर ये जो गिवन शेड्यूल था वो रिगरस 2PL के अंडर अलाउ हो जाता। क्यों? क्योंकि यहां पे कमिट के बाद एक्स अनलॉक हो रहा है, बट यहां तो मुझे एक्स चाहिए ही नहीं ना, तो मैं अपने हिसाब से वाई को कभी भी लॉक कर सकता हूं, मुझे कोई टेंशन ही नहीं है। आई बात समझ में? तो अभी तो इसको आरएक्स को नीचे ले जाना पड़ेगा, नहीं तो अगर ये आरवाई होता तो शायद T3 T4 अपने आप में और T1 T2 अपने आप में कमिट के बाद दूसरे का रीड राइट वाला सीन बन जाता, और वहां पे हम बोल सकते थे कि ये हाँ रिगरस 2PL के अंडर अलाउड रहता। चलो, कुछ ऐसे छोटे-छोटे ऑब्जर्वेशंस हैं, पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। सबसे पहले कि स्ट्रिक्ट और रिगरस 2PL जो है उसमें डर्टी रीड नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि दोनों में एक ट्रांजैक्शन अगर कोई राइट ऑपरेशन परफॉर्म करता है तो राइट ऑपरेशन के बाद पहले कमिट करेगा, उसी के बाद अनलॉक करेगा उस आइटम को, तब जाके उस आइटम पे कोई और दूसरा ट्रांजैक्शन रीड कर पाएगा। तो इट्स ऑल सिंपल कि कमिट के पहले कोई दूसरा ट्रांजैक्शन डर्टी वैल्यू रीड कर ही नहीं पाएगा, विच मींस यहां पे डर्टी रीड का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। डर्टी रीड कब होता है? डर्टी रीड होता कब है? डर्टी रीड तब होता है जब ये राइट एक्स करे और ये रीड एक्स कर दे, और ये कमिट नहीं हुआ है T1 तब। अभी T1 ने कमिट नहीं किया और उसके पहले ही T2 ने रीड कर दिया, तो ये डर्टी रीड है। पर अगर इसने कमिट कर दिया तो फिर ये डर्टी नहीं है ना, ये तो कमिटेड वैल्यू है, फिक्स हो गई डेटाबेस में, अब इसका कुछ नहीं कर सकते, ये हिल भी नहीं सकती है, ये हिल भी नहीं पाएगी ना। तो फिर कमिटेड वैल्यू को ही ये रीड करेगा, तो डर्टी रीड का तो कोई सवाल ही नहीं होता, दोनों में, स्ट्रिक्ट में भी और रिगरस में भी। बेसिक 2PL में अलाउ नॉन रिकवरेबल शेड्यूल, जो तो मैं बता ही चुका हूं आप ऑलरेडी आपको एग्जाम्पल में। स्ट्रिक्ट और रिगरस 2PL है ओनली रिकवरेबल शेड्यूल, वो भी कास्केडलेस।
अब आपको याद करना है कि दो टाइप के रिकवरेबल शेड्यूल मैंने बताए थे, कास्केड और कास्केडलेस, है ना, कास्केड और कास्केडलेस। ठीक है, तो कास्केड में क्या कहा था कि अगर किसी ने राइट किया और उसको डर्टी रीड कर लिया किसी ने, तो राइट वाला कमिट पहले होना चाहिए और ये डर्टी रीड वाला कमिट बाद में। यह है रिकवरेबल शेड्यूल। राइट वाले ट्रांजैक्शन का कमिट पहले होना चाहिए, जिसने डर्टी रीड किया है उसका कमिट बाद में, ताकि रिकवरेबल शेड्यूल बन पाए कि अगर ये जिससे, जिसने डर्टी राइट किया है, जिसने राइट किया है, अगर वो फेल होके रोल बैक हो जाए तो ये भी रोल बैक हो जाए कमिट के पहले पहले ही। बट इसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि ये अगर कमिट होने से पहले फेल हो गया तो उसकी वजह से इसको भी रोल बैक करना पड़ेगा, कास्केड इफेक्ट आएगा दूसरे ट्रांजैक्शंस पे कि अगर इसका रोल बैक हुआ तो इसका भी रोल बैक होगा। ये कास्केडिंग है। अगर हम कास्केडलेस मानते हैं तो कास्केडलेस में कहा था मैंने कि डर्टी रीड कमिट के बाद करो, डर्टी रीड कहां करो, कमिट के बाद करो। ये देखो ऐसे, तो पहले ये राइट करे, कमिट करे, उसके बाद ही डर्टी रीड कराओ ताकि ये कास्केडलेस रिकवरेबल शेड्यूल बन पाए। और यही तो हमारा स्ट्रिक्ट और रिगरस 2PL का प्रोटोकॉल का नियम है कि किसी को डर्टी रीड कराने ही मत दो, किसी ट्रांजैक्शन को रीड करवाओ तो तब करवाओ जब वो ऊपर वाला ट्रांजैक्शन कमिट हो जाए। इसका मतलब है कि ये कास्केडलेस रिकवरेबल शेड्यूल ही अलाउ करेंगे स्ट्रिक्ट और रिक-, और रिगरस 2PL protocols. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते समझते हैं और कुछ चीजों को। ये तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। अब एक आता है कंजर्वेटिव 2PL protocol. अब ये conservative two phase locking protocol क्या होता है? Conservative two phase locking protocol कहता है कि आप एक साथ सारे के सारे डेटा आइटम्स पे लॉक ले लो, जितने भी डेटा आइटम को उस ट्रांजैक्शन में एक्सेस करवाना है उन सबको सबसे पहले लॉक कर दो, और जब सारे डेटा आइटम पे काम हो जाएगा तब एक साथ आखिरी में अनलॉक करो। Lock all the items before transaction begins exclusion execution by pre-declaring its read set and write set. Read set write set declaration का मतलब है कि यह बताएगा कि मुझे इन इन आइटम पे रीड करना है और इन इन आइटम पे राइट करना है। तो जिन जिन पे रीड करना है उन पे शेयर्ड लॉक, जिन जिन पे राइट करना है उन पे एक्सक्लूसिव लॉक। शुरुआत में ही ले लो ट्रांजैक्शन स्टार्ट होने के पहले। उसके बाद फिर आप, आप आराम से सिर्फ उनको एक्सेस करो और फिर काम खत्म, है ना। देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं। एक टी वन ट्रांजैक्शन है जिसने यहां पे रीड करना है एक्स को, यहां पे राइट करना है वाई को और रीड करना है जेड को। ठीक है, आपका जो कंजर्वेटिव 2PL protocol है वो क्या कहता है कि ट्रांजैक्शन को स्टार्ट करने के पहले, उसका कोई भी स्टेटमेंट चलाने के पहले सारे के सारे आइटम्स पे आप एक साथ लॉक ले लो, एक साथ, एक के बाद एक के बाद एक के बाद सब पे लॉक ले लो पहले। तो आप रीड एक्स करोगे, मतलब एक्स पे आप शेयर्ड टाइप का लॉक लोगे, फिर राइट वाई किया तो आपने वाई पे एक्सक्लूसिव टाइप का लॉक लिया, और आप रीड करोगे जेड पे तो आपने लॉक लिया शेयर्ड टाइप का जेड पे। उसके बाद आप सारे के सारे डेटा आइटम को एक्सेस करते जाओ। यहां पे अनलॉक की बात वैसे लिखी नहीं है, आप जहां जब चाहो अनलॉक कर सकते हो, आपकी मर्जी है। बट क्या करोगे, क्या लिखा है, कंजर्वेटिव 2PL protocol कहता है कि सबसे पहले सारे लॉक कर लो, उसके बाद आखिरी में अनलॉक कर दो, राइट। अब यही चीज जो है आप अगर बेसिक 2PL के हिसाब से करते तो बेसिक 2PL क्या कहता है, आप लॉक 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 करते जाओ पहले, बट इसका मतलब ये नहीं कि पहले एग्जीक्यूशन के पहले ही सारे लॉक करो, ऐसा नहीं है कि एग्जीक्यूशन के पहले ही लॉक करो, ऐसा कुछ नहीं है। आप लॉक करो पहले, but lock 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 करते जाओ जब तक कि आप अनलॉक नहीं करते। फिर आप अनलॉक अगर करोगे तो सिर्फ अनलॉक ही करते जाओगे, लॉक नहीं कर पाओगे, इतना कहना है उसका। बट इसका करना कहने का मतलब ये नहीं है कि किसी भी स्टेटमेंट को चलाने के पहले सारे लॉक ले लो, नहीं, डिफरेंस है। तो बेसिक 2PL में अगर यही ट्रांजैक्शन होता, हम यहां लेते रीड एक्स, यहां लेते राइट वाई, यहां पे हम लेते रीड जेड, तो आपका कुछ ऐसा भी सिस्टम बन सकता था कि हम पहले लें लॉक शेयर्ड टाइप का एक्स पे, यहां पे, फिर यहां ले लॉक एक्सक्लूसिव टाइप का वाई पे, और फिर यहां ले लॉक शेयर्ड टाइप का जेड पे, उसके बाद तीनों को अनलॉक कराएं। यहां पे unlock, unlock X, unlock Y, unlock Z. तो आप समझ पा रहे हैं कि डेटाबेस ट्रांजैक्शन का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो चुका है, उसके बाद भी आप लॉकिंग कर सकते हो बेसिक में और स्ट्रिक्ट में और रिगरस में, बट कंजर्वेटिव में नहीं। कंजर्वेटिव का कहना है कि पहले ही आपका एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो, कोई रीड या राइट कुछ भी आप परफॉर्म कराएं, उसके पहले ही आपको क्या करना है, सारे के सारे लॉक पहले ही एक्वायर करके रख लेने, सारे के सारे लॉक पहले ही एक्वायर करके रख लेने।
उसके बाद ही आप लॉक या कोई डेटाबेस का ट्रांजैक्शन स्टार्ट करोगे। That is conservative 2PL protocol. अब अगर इन सबको आप कंपेयर करो, है ना, इन सबको कंपेयर करो जो हमारे स्ट्रिक्ट रिगरस 2PL और बेसिक 2PL और कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल शेड्यूल्स हैं, तो आप यहां देखोगे कि अगर कोई शेड्यूल रिगरस 2PL protocol है तो वो strict 2PL protocol होगा ही होगा। मतलब अगर कोई शेड्यूल रिगरस 2PL protocol में अलाउड है तो वो strict 2PL protocol में अलाउड होगा ही होगा। सो, ये कह सकते हो कि ये रिगरस 2PL protocol के जितने शेड्यूल्स हैं वो सारे strict 2PL protocol के शेड्यूल के सबसेट्स हैं। कुछ ऐसे strict 2PL protocol allowed schedule हो सकते हैं जो रिगरस में नहीं अलाउड रहे, स्ट्रिक्ट में ही अलाउड रहेंगे। जो यहां कुछ ऐसे शेड्यूल होंगे जो स्ट्रिक्ट में ही अलाउड रहेंगे बट रिगरस में नहीं, क्योंकि रिगरस और ज्यादा बड़े रूल्स फॉलो करता है या ज्यादा रिगरस रूल्स फॉलो करता है, है ना। फिर आपके पास आता है बेसिक 2PL। बेसिक 2PL उसका भी सुपर सेट है। मतलब अगर आपने कहा कि कोई भी शेड्यूल बेसिक 2PL में अलाउड है तो वो यहां भी हो सकता है, वो इनमें भी हो सकता है। आप कह सकते हो कि हर एक ऐसा शेड्यूल जो कि रिगरस 2PL को अलाउ कर रहा है वो बेसिक 2PL भी अलाउ करेगा। हर एक शेड्यूल जो अलाउड है अंडर strict 2PL वो बेसिक 2PL में भी अलाउड रहेगा, बट हर एक basic 2PL allowed schedule strict या रिगरस में अलाउड नहीं रहेगा। सिमिलरली कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल, हर एक कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल शेड्यूल इन तीनों में अलाउड नहीं होगा, बट हाँ अगर कोई शेड्यूल रिगरस 2PL में अलाउड है तो वो स्ट्रिक्ट, वो कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल है। अगर कोई शेड्यूल strict 2PL में अलाउड है तो वो कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल भी है। अगर कोई शेड्यूल बेसिक 2PL में अलाउड है तो वो कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल भी है। बट अगर कोई शेड्यूल कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल है तो वो इसमें भी अलाउड रहेगा, ऐसा जरूरी नहीं। ठीक है, ये छोटा सा एक वेन डायग्राम है, याद रख लीजिएगा, आपको कहीं काम आ सकता है डायरेक्ट स्टेटमेंट के थ्रू। ठीक है, चलिए अब हमारी नेक्स्ट क्लास जो रहेगी कल ही रहेगी ऑफ कोर्स। तो नेक्स्ट क्लास में हम क्या बात करने वाले हैं, नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे टाइम स्टैम्प बेस्ड प्रोटोकॉल के बारे में। टाइम स्टैम्प क्या होता है और टाइम स्टैम्प बेस्ड प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, है ना। इन टाइम स्टैम्प बेस्ड प्रोटोकॉल में और दो चीजें आती हैं, एक तो बेसिक जो हमारा टाइम स्टैम्प बेस्ड प्रोटोकॉल है वो, और इसके अलावा एक आता है थॉमस का राइट रूल, और इसके अलावा डेडलॉक के प्रिवेंशन मेथड्स भी आती हैं जो टाइम स्टैम्प बेस्ड होती है। तो ये सब हम एक एक करके अगले दो दिनों में आई गेस इसे कवर कर लेंगे। तो time stamp based protocols plus Thomas का राइट रूल और इसके अलावा हमारे पास में डेडलॉक प्रिवेंशन, ये नेक्स्ट क्लासेस में हमारा होने वाले, दो क्लासेस में हम देख लेंगे इन्हें, ठीक है। उसके बाद फिर हम इसके आगे का जो क्लास रहेगा उसमें फिर हम इंडेक्सिंग स्टार्ट करेंगे। I guess और 8 से 10 लेक्चर्स हमें टोटल लगेंगे और ये पूरा हम इसको यहाँ से कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे और कुछ छोटी मोटी इंफॉर्मेशन है आपके लिए, सुनते जाइए। पहली इंफॉर्मेशन ये है कि आप सब लोगों को दो ऑप्शन अभी अवेलेबल हैं। gate 23 की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपके पास 4 मंथ का Subscription प्लान अवेलेबल है, और अगर आप gate 24 की तैयारी कर रहे हो तो 15 मंथ का प्लान अवेलेबल है। अगर आप gate 25 के लिए अभी से तैयारी करना चाहते हो तो आप लॉन्गर ड्यूरेशन Subscription अभी से ले लीजिए और स्लोली स्लोली स्टार्ट कीजिए अपनी प्रिपरेशन को। ये कोड लगा लीजिए VDEEP10 ताकि आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा और मेरी टीम का सपोर्ट मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरे पर्सनल गाइडेंस में पढ़ने का आपको मौका मिले, आप मुझसे कनेक्टेड रहें, आप चाहते हैं कि आपको बेस्ट एजुकेटर ऑफ Unacademy नहीं, बेस्ट एजुकेटर्स ऑफ कंट्री के साथ पढ़ने का मौका मिले। इनके अलावा और भी बहुत सारे एजुकेटर्स हैं जिनके लेक्चर्स Unacademy platform पे अवेलेबल हैं, रिकॉर्डेड वाले जो Unacademy platform पे पहले काम कर चुके हैं, तो उनके सारे लेक्चर्स को भी आप एक्सेस कर सकते हो रिकॉर्डेड, और जो लेक्चर्स आपको Unacademy platform पे ये सारे एजुकेटर्स देंगे उनके लेक्चर्स को आप लाइव अटेंड कर पाओगे। कैसे भी करके आपको कुछ भी करके ऐसा कुछ प्रिपरेशन करना है जिसमें आपको बेस्ट लर्निंग मिले। It's very simple to say कि if you want to hunt like a lion you will have to learn hunting along with lion only. अगर आप शेर की तरह शिकार करना चाहते हो तो आपको शेर के साथ ही शिकार करना सीखना पड़ेगा। That's very simple. तो अगर आप सचिन तेंदुलकर सर की तरह सीखना चाहते हो या क्रिकेट खेलना चाहते हो तो आपको उन्हीं के साथ या उन्हीं के लेवल के लोगों के साथ ही ट्रेनिंग चाहिएगी, तभी जाके आप उस लेवल की क्रिकेट खेल पाओगे कंसिस्टेंटली उतने टाइम तक। एंड इट्स वेरी सिंपल, आपको बहुत सारे छोटे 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 तकनीकी चेंजेस करने पड़ेंगे अपनी प्रिपरेशन में जो कि नॉर्मली ऑब्जर्व नहीं किए जा सकते। इसके लिए बहुत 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 तगड़े, बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस्ड और बहुत ज्यादा नॉलेजेबल लोग चाहिए। इसीलिए मैं कहता हूं कि जो टीम आपके सामने है उस पे आप भरोसा कीजिए और जो जहां से आपको बेस्ट पॉसिबल लर्निंग मिल पाए वहां से आप लर्न कीजिए, ताकि आप अपने करियर को ऐसे शेप कर पाएं जो रियली आपके लिए बेनिफिशियल हो। नो कॉस्ट ईएमआई भी अवेलेबल है कि आपको कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं देना है और आप इंस्टॉलमेंट में पे करके भी अपना पेमेंट कर सकते हैं मंथ वाइज।
कोई भी Subscription आप लेंगे बस याद रखिएगा कोड VDEEP10। कोशिश करते रहिएगा, मैं हमेशा खड़ा हूं इस चैनल पे आप सब लोगों के लिए, ताकि आप लोगों का करियर जो है सही तरीके से बन पाए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। इसको लाइक कर दीजिएगा अगर पसंद आया है तो, शेयर कर दीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स और अपने कलीग्स के बीच में, ताकि वो भी यहां से लर्न कर पाए। Subscribe कर लीजिएगा चैनल को, नोटिफिकेशन ऑन करके रख लीजिएगा ताकि आप लोगों को कोई भी क्लास हमारी मिस ना हो। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखेंगे। हैप्पी लर्निंग, बाय बाय।